थेलो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बूजो तो जानें तो चलिए सुरू करते हैं पहला कॉशन एक सपाही ऐसा बीर ध्यान से सुनिए कॉशन है एक सपाही ऐसा बीर जो गान अगा के मारे तीर जल्दी से इस कॉश्चन को आंसर बताना है आपके पास हैं सिर्फ 30 सेकेंड चलिए मैं ही बता देता हूँ इस प्रशन का आंसर है मच्छर चलिए आंगे चलते हैं दूसरे प्रशन की ओर एक गुफा के दो रखवाले दोनों लंबे दोनों काले इस प्रशन का आंसर बताएं इस प्रशन का आंसर है मूच है तीसरा कॉश्चन है ऐसी कौन सी जगह है जहां आमीर और गरीब दोनों कटोरी लेकर खड़ा होना पड़ता है ऐसी कौन सी जगह है कि जहां आमीर आदमी और गरीब आदमी कि दौनों को कटोणी लेकर खड़ा होना बढ़ता है इस प्रश्ण का अंसर है गोलगप्टी की दुकान पर चलि Becca प्रेशले अंगले प्रशन की ओर चलते हैं प्रश्ण के घर चार एक प्रशन का उन्षार ग्शार अंसर के ता है एसी कौन सी चीज है जो सौने की होती है पर सौने से सस्थी होती है इस प्रश्ण का आंसर है चार पाई अंगला प्रश्ण है वो क्या है जो अंधा भी देख सकता है एसी कौन सी चीज है जिसे अंधा भी देख सकता है फिर प्रश्ण का आंसर दें चलिए मैं बता देता हूँ इस प्रश्ण का आंसर है अंधेरा तो अब वक्त हो गया है फणी साइरी का एक लड़का एक लड़की से बोलता है लब्ज तेरे गीत मेरे गजल कोई सुनाओं क्या तो लड़की बोलती है हाथ मेरे गाल तेरे कान के नीचे बजाओं क्या अगर आपको इस वीडियो पसंद आया हो तो प्रीज इसको लाइक कर दिजिए सेर कर दिजिए और अगर आप नए महमान है तो प्रीज इसको सब्सक्राइब कर दिजिए